आप सभी को पता है कि 2019 के विधान सबा चुनाव का विगुल बच चुका है अब एसे में राजनीतिक गरम हो गई है और चर्चाएं जोरो पर हैं लोग हर चोक चोराहे पर राजनीतिक चर्चाएं करते हो आपको नजर आ जाएंगा आज में नुह विधान सबा के गाउं को चुछ लोग्हें और जो चुनावी कर्चा करता हैं क्योंकि विधान सबा के शुनाव सर्पहल से बात करेंगे और नौजवान भी हमारे साथ हैं जी भाई जी क्या होने वाला इस बार विदान सबस चुनाओं में किसको वोट देंगे आप कॉंगरेस को देखे एक हमारे साथ भुजुरु गहन से बात करेंगे क्या होने वाला इस बार विदान सबस चुनाओं में उलट पुलट होने वाड़ा है। बीजेपी सरकार को पतो साफ होगा। आपके गाहों के आखलान बता सकेंगे कितनी वोटे हैं और किसको कितना मत गाहों में 7000 के करीब वोटे हैं। और देखो गाहों का अगर कंडिटेट के लिए टिकट मिल जाता तो जादा वोट तो गाह वित्रण की बात आएगी एक और हमार साथ मोझे दीता हुजी किस पार्टी में तो भाई अभी कोई विचार नहीं जब यह नेता अपनी जुगत सही कर लेंगे तब यह टे करेंगे कि इस पार्टी को वोट देना है अमारे साथ नोजमान है इनसे बात करेंगे यूपीड क काफी एहम योगदान रखती है सक्ता में बाई जी किस पार्टी को वोट देना चाहेंगे चाहेंगे चोदरी जाकर हुसेयन के लिए वोट करेंगे चाहें निर्द्याली उमीदवार हो चाहें टिकट से हो पांति सार सक्ता में रहें क्या लोगों की विचारदाराइं अलग है और हमारे साथ और महजूद हैं से बात करेंगे जी बाइजी कौन सी पार्टी को देना चाहेंगा मैं मालब की यूए नेता सारी खुसेन उसको देना चाहूंगा बीजेपी का अगर उनको टिकट मिलेगा तो जी जिताओ जी बीजेपी क देखो जी पहले तो हमारा गाओं का है कंडिडेट सारी खुसेन और हम नुहसु जो भी लाने चाहते हैं तो नए यूआ को लाने चाहते हैं पुराने जो बंदे थे जैसे तो चोधर जाकर हुसेन है आफ ताफ है इनने कुछ ना कर पाए मेवाद के लिए और ना हम तो इस पिर वोट बैंक की राजनिती की है उन्होंने एक छेतर का विकास नहीं करा है मेवाद का हमेशा से सोचन होता रहा है ऐसा यूआ का दुख और दर्द छलक रहा है और मेवाद के जो यूआ है खास तोर से यूआ पीडी वो हमेशा अभी भी बाट जो रही है विकास की और है इंडस्टी जेरिया नहीं है मैं लगातार आपको दिखा रहा हूं कुछ और हमारा साथ विधान सबस्वा चुनाओं के ठीक पहले क्योंकि नुह विधान सबस्वाच्षेत्र के अगर बात करें तो यहां रोचक मुकाबला होने वाला है और आज हम नुह विधान सबस्वा अलग हुए लोगों कि नौजमान हमारे साथ है जी बाई किस पार्ट करना चाहें है को आपका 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 ढगार जी एक हमारे साथ एक उम्रदरास है नोजमान भी है और इन्होंने राजनीती बड़े करीब से देखा है जी क्या हुने वाला इस बार है रिधा उन मुज जो घरानों के बड़े सियासी खिलाडी इस बार मेदान में हैं, कौन जीत हासिल करेगा? यहां से, अब यहां तो टिकेट को पाज हैं, बेज़े पिक टिकेट किसमे मिलता हैं? अगर जो निया चेहरा जो गाहें से निकल रहा है, उसको अगर टिकेट नहीं मिल पाता है, तो फिर किसको वोट जाएगा? पिर कांग्रेस हो जाएगा अगर नए चेहरा आज तो फिर हम अपने ने वाले जपना अपने पर इस बार किस बार विकास का काम तो करा कांग्रेस ने और कांग्रेस को उट जाएगी यहां से गाओ में कितनी वोटे हैं हमारे साथ चाजार का असपास हो देखिए साब लोग बता रहे हैं कि इस बार जो कांग्रेस ने जितना विकास कारे पिछले दस साल में कराया बीजेपी ने कहीं तक नहीं कराया और हमारे साथ मोजूद हैं इनसे बात करेंगे जी किस पार्टी कोड करना चाहेंगे आप अब कोई मोड नहीं किया कोई देखिए लोग भी समझदार हो गए हैं जैसे नेता अलग-अलग पार्टियां बदल रहे हैं और जिस तरीके से हम देख रहे हैं हमारे साथ एक नोजवान हैं से बात करेंगे भाई जी इस बार विदान सबस्वाद चुनाओं में क्या होने वाला हैं यहां मौजूद हैं यह वो बुजूर्ग हैं जिन्होंने हर स्यासत को देखा है और काफी अर्से से देखते आ रहे हैं मेवाद के हर सूरत को इन्होंने देखा है दिसा बदली है यह नहीं बदली यह भी नोंने बदस्तूर देखा है मेवाद का विकास हुआ है के नही बता है आप नू कह रहा हो वागा देखे आप दुख दर्द समझ रहे हैं यहां के बुजरुग लोगों ने इनका कहना है कि विकास नहीं हुआ यहां मेवात का सोशन हुआ है और यह आप देख रहे हैं कितने खपा हैं जी एक चाई की चुस्की के साथ एक बुजरुग हमारे साथ हैं जी क्या होने वाला इस बार बैर मुर कहावत कहा होना है किस पार्टी को देंगे आप बीजेपी को आपके गाउं में कितनी वोटे हैं इस बार जादा निकल कर सामने आरा अगर उसको टिकट नहीं बेर पाता है तो आपका बोट कहां जाएगा बीजेपी को देखे सहाब जड़ा तस्वीर साफ हो जाती है बीजेपी की तरफ इस बार ज्यादा रुजान नजर आ रहा है लेकिन इनका एक कहना है कि अगर युवा चेहरा है अगर उसको टिकट नहीं मिल पाता है तो हमारा край नकहीं जो वोट जाएगा जो और चेहरा होगा उनको वोट जाएगा यह समय करन तब समझ बहन हताएंगा जब टिकट का वंटन हो जाएगा जब टिकट फाइनलाइज हो जाएंगे जब पार्टि internet सक्रिय हो जाएंगी तब तक के लिए बनेरे क्योंकि यह वड़ा गाओं है जो नुहू की सियासत में एक एहम योगदान रखता है साथ से आठ अजार वोटे बताई जाती हैं अब देखने वाली बात हो कि जनता और जनता जनारदन किस रहनुमा को चुनेगी और नुहू से जो दो बड़े खिलाडी रहे हैं वो इस बार भी मैदान में हैं क्या किसको फत्य हासिल होगी और किसको सिकस्त का सामना करना पड़ेगा क्योंकि मैं दिखा रहा हूं आपको डिटीव निउज के हवाले से लगातार की कवरेज बने रहे हैं